Hello everyone, myself Rahul Bhati. अब तक हमने क्या किया था, Financial Planning का इंट्रोडक्शन जो था हमने पढ़ा था, हमने बुक ओपन तक नहीं की थी, बराबर है ना। तो देखो Financial Planning जस्ट एक टैक्सेशन का पार्ट इसके अंदर आया, तो मैंने आपको हिस्ट्री उतनी बता दी, ठीक है। अब सोचो ये चैप्टर तो फिर भी मैंने बोलते ना आपको चालू करवा दिया, अब चाहे तो बोलते रहो तो बोलते ही जाओ उस चीज़ पे। तो आगे जब आप कॉमर्स लोगे तो आप बहुत सारी चीज़ें पढ़ोगे उसके बारे में डिटेल में, डिटेल मतलब इलेवन ट्वेल्थ में नहीं, आगे जब आपको टैक्सेशन करके सब्जेक्ट आएगा तब। अब हम आगे बढ़ते हैं, Textbook के अंदर से आप पढ़ते हैं जो पढ़ा हमने, क्या यहाँ पे मैच हो रहा है कि नहीं हो रहा है, ठीक है। चलो अब यहाँ पे देखो, मैं डायरेक्टली इस पार्ट पे आपको बताऊंगा। ये जो गुड्स एंड सर्विस टैक्स था ये क्या डिनोट करता था, पूरा country, one nation one tax, ठीक है। भले स्टेट्स के अंदर डिवीजन है लेकिन कंट्री तो एक ही है, तो यहाँ पे टैक्स भी क्या होना चाहिए था, एक ही होना चाहिए था। पहले क्या था, हर एक का, जैसे देखो मैं आपको बता रहा हूँ यहाँ पे, ये जो वैट है ये किस पे लगता था पहले, ठीक है, ये किस पे लगता था, गुड्स पे लगता था। सीएसटी ये कौन लगाता था, ये लगाता था कौन, स्टेट गवर्नमेंट। ये किसको मिलता था, सेंट्रल गवर्नमेंट को, क्योंकि सेंट्रल सेल्स टैक्स हो गया। उसके बाद सर्विस टैक्स जो था, किसकी बात कर रहे हैं हम यहाँ पे, ये जो सर्विस टैक्स जो था, ठीक है, ये किसको लगता था भाई, किसको, जो लोग सर्विस देते हैं उसको। इसका पैसा किसको जाता था, सेंट्रल गवर्नमेंट को जाता था। तो ये सब ऐसी बहुत सारी चीज़ें थी। उसके बाद एक्साइज ड्यूटी, अब एक्साइज ड्यूटी क्या है मैं आपको बताता हूँ। एक्साइज ड्यूटी अभी भी लगती है, किस पे लगती है, मैन्युफैक्चरिंग पे। जैसे मैं ये कैलकुलेटर अगर मैं बनाता हूँ, ठीक है, ये कैलकुलेटर मैं क्या करता हूँ, मैन्युफैक्चरिंग करता हूँ, तो इसका मैन्युफैक्चरिंग मैंने किया, बहुत ज़्यादा मैन्युफैक्चरिंग किया, जिसका जो भी टर्नओवर होता है कम से कम चार करोड़ का मेरा टर्नओवर है, तब जाके इस पर मुझे प्रोडक्शन करने पे टैक्स लग जाएगा, तो वो भी टैक्स है। उसके बाद नीचे है कस्टम ड्यूटी। ये कस्टम ड्यूटी कब लगती है, जब बाहर से कोई गुड्स इंडिया में आते हैं तो आपको कस्टम ड्यूटी पे करनी पड़ती है, वो चीज़ होता है। फिर वैट तो मैंने आपको जस्ट अभी बताया, स्टेट गवर्नमेंट कलेक्ट करती है, सीएसटी सेंट्रल गवर्नमेंट गुड्स पे ही होता है। वैट मतलब महाराष्ट्र से, महाराष्ट्र में जो ट्रांजेक्शन हो, जैसे मुंबई से पुणे में कुछ गुड्स गए या पुणे से मुंबई में कुछ गुड्स आ गए, तो वहाँ पे जो टैक्स लगा, जो भी महाराष्ट्र के अंदर ट्रांजेक्शन हो रहा है वो सब स्टेट का है। उसके बाद मुंबई से गुजरात में कुछ ट्रांसपोर्टेशन हुआ है तो उस पर जो टैक्स लगना चाहिए, मुंबई वाला बोलेगा मुझे चाहिए, गुजरात वाला बोलेगा मुझे चाहिए, सेंट्रल बोलेगा तुम दोनों का नहीं मुझे चाहिए, तो वो सेंट्रल को मिलेगा, ठीक है। फिर सर्विस टैक्स है, मैंने आपको बताया। लग्जरी टैक्स ये लगता है अभी तो ये फिलहाल मतलब ना के बराबर ही है। जो सिन टैक्स बोलते हैं, जैसे कि डायमंड्स वगैरह, ये सब चीज़ें हैं, कौन लोग खरीदते हैं, प्रिविलेज लोग ही खरीदते हैं, तो उनको चाहिए तो आप एक्स्ट्रा टैक्स भर दो भाई। Countervailing duty, special additional duty, ये जो ड्यूटी है ना, ये बहुत काम की चीज़ है।
ये कब लगती है मैं आपको बता देता हूँ, इतना मैं डिटेल में जाऊंगा नहीं। जैसे अभी देखो क्या हो रहा है, दिवाली आने वाली है, तो दिवाली जब आएगी तो वहाँ पे आप देखो दिए, फिर बहुत सारी चीज़ें यूज़ होती है, तो वहाँ पे सब कुछ चाइना से आ जाता है पूरा, बोलते हैं ना होली कलर, चाइना वाले होली खेलते भी नहीं है, फिर भी वो होली के जो कलर्स हैं वो बना के यहाँ पे भेज देंगे फैक्ट्री से, बराबर है कि नहीं है। तो ये सब चीज़ें, तो मैंने एक छोटा सा एग्जाम्पल लिया ये। उसके बाद आप देखो ये अपने आप में बहुत बड़ी इंडस्ट्री है, स्टील इंडस्ट्री हो गई। तो ये सब चीज़ भी अगर इंडिया में कोई पचास रुपये में चीज़ मिल रही है, बाहर से कोई आता है यहाँ पे तीस रुपये में बेचने लगता है, तो सोचो जो लोग पचास रुपये में बेचते थे पूरी इंडस्ट्री, वहाँ पे करोड़ों लोग काम करते हैं, कौन उनसे खरीदेगा? माल उनका बना हुआ वैसे का वैसा रह जाएगा। तो ये जो चीज़ें हैं, अगर पचास की चीज़ तीस में बिक रही है, उसको भी तो पचास पे लाना पड़ेगा लेवल पे। बाद में क्वालिटी जिसको जो अच्छी लगती है बेचो, कंज्यूमर खरीदो, कोई दिक्कत नहीं है उसमें, लेकिन पचास की चीज़ तीस में बेचोगे गलत बात है। तो उस पर ड्यूटी लगती है काउंटर वेलिंग और स्पेशल एडिशनल ड्यूटी। ये कौन लगाता है? सेंट्रल गवर्नमेंट लगाता है। फिर एंटरटेनमेंट टैक्स, आप मूवी देखने जाओ या अम्यूजमेंट पार्क में जाओ, वहाँ पे टैक्स लगता है। फिर ऑक्ट्रॉय करके है, ये भी है, टोल नाका बोलते हैं हम, टोल नाका नहीं, दहीसर चेकना का आपने सुना होगा। तो यहाँ से गुड्स कुछ जाते हैं दहीसर की साइड में, तो वहाँ पे आपको चेकिंग होती थी पहले, अभी ये नहीं होता है। ई वे बिल वगैरह बहुत कुछ नया सिस्टम आ चुका है। फिर है सेंट्रल सरचार्ज एंड सेस, ये क्या होता है? ओवर एंड अबाउट टैक्स के ऊपर कुछ परसेंटेज लगाया जाता है, जैसे एजुकेशनल सेस होता है, ठीक है। आप अगर इलेवन ट्वेल्थ में जाओगे, कॉलेजेस, गवर्नमेंट कॉलेजेस में रहोगे, तो आपकी पढ़ाई गर्ल्स के लिए फ्री है, बॉयज़ के लिए बहुत कम फीस है। तो वो जो पैसा कहाँ से आता है, ये सेस के थ्रू आता है। तो गुड्स एंड सर्विस टैक्स ने क्या किया, सबको मिला दिया। देखो एक जो टोपी जैसे बनाया ना यहाँ पे, सब कुछ एक हैट में डाल दिया, सब टैक्स अलग अलग साइड में रखो, हम एक परसेंटेज लगाएंगे, उस परसेंटेज पे आपको क्या भरना है, टैक्स भरना है, और आपका काम चलते रहेगा। वैसे ही ये बिल है, बिल मैं आपको बाद में दिखाऊंगा, अभी फिलहाल हम इस पर चर्चा नहीं करते हैं, क्योंकि अपने आप में एक sums आने वाले हैं वहाँ पे, जहाँ पे आपको इनवॉइस बनाने के लिए बोला जाएगा, तो मैं आपको तब इनवॉइस के बारे में बात करूंगा। अब ये है क्या, जीएसटी नंबर, आपका पहचान आधार कार्ड नंबर है, वैसे ही जीएसटी क्या होता है, एक नंबर होता है, ये पैन बेस्ड नंबर है। इसके अंदर देखो कैसे होती है चीज़ें, ठीक है, ये रहा। अब इसके अंदर सबसे पहले जो नंबर है, कहाँ गया, हाँ ये रहा 22, ये क्या है, स्टेट। ये जो पहले दो डिजिट है ना, ये किसको रिप्रेजेंट करते हैं, स्टेट को। तो टू डिजिट फॉर, ये सब आएगा एमसीक्यू वगैरह में, ऑब्जेक्टिव्स में, two digit for state code. उसके बाद ये किसका होता है, दस डिजिट का क्या होता है, ये पैन नंबर होता है। क्या होता है, जो भी इंसान नंबर लेता है उसको पैन कार्ड आपने सुना होगा, तो पैन नंबर होता है स्टार्टिंग में स्टेट की कौन से स्टेट्स है, ठीक है। उसके बाद वन जो है रिप्रेजेंट फॉर वन रजिस्ट्रेशन, किसके लिए ये है, जैसे कि मेरी कंपनी है, मैंने रजिस्ट्रेशन लिया एक जगह के लिए, एक बिजनेस के लिए, तो उसके लिए दो तीन, तो टू थ्री फोर उस इंसान के नाम पे ऐसे रजिस्ट्रेशन बढ़ते रहेंगे, नंबर आते रहेंगे। फिर क्या है आपका जेड, जेड क्या है, uniform for all by default, ये सबके लिए होगा या चेंज होता रहेगा, मतलब जो भी यहाँ पे ए बी सी डी कुछ भी होता रहेगा पर वो डिफॉल्ट एक आएगा हर एक के लिए। फिर है नंबर 5, ये क्या है, check the sum digit confirm validity of G S T N when entered. तो ये कुछ चीज़ें हैं, ऑटोमेटिकली नंबर आते रहते हैं। Here 27 is the state code of Maharashtra, तो from 27 one can understand that the person or a firm is registered in Maharashtra. तो ये यहाँ पे इस तरीके से यहाँ पे बातें की गई है कि ये कहाँ का बंदा है, महाराष्ट्र का बंदा है, क्योंकि उसके आगे क्या है 27 है। 1 रिप्रेजेंट सिंगल रजिस्ट्रेशन, 2 तो उस नंबर पे सेकंड रजिस्ट्रेशन है तो वो जेड बाय डिफॉल्ट, और 5 क्या है, जीएसटीएन पोर्टल होता है ऑनलाइन जहाँ पे ये सब काम होता है, उसका वेरिफिकेशन कोड है वो समझ लो 5, तो वो नंबर के हिसाब से चेंज होते रहता है। अब जरा सा ये पढ़ते हैं। Teacher, dear student, in our country which tax system is practice in India? Ayush, GST system is practice, yes हमको पता है, very good. What do you mean by GST या what do you know about GST? GST stands for goods and service tax. तो मैंने आपको एक्सप्लेन भी किया इसकी कहानी, ये जीएसटी जो है क्यों आया, क्या रीजंस थे इसके आने के, हर एक को कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट करना पड़ा, क्या कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट किया गया ये भी मैंने आपको बताया, ठीक है ना। उसके बाद आयशा बोलती है yes the whole country follows the same tax levy system, ये रहा ना वन नेशन वन टैक्स, ठीक है। Teacher, correct, before GST every state has variety of taxes levied at different stages of trading, सही बात है, ये हमने पढ़ लिया। Observe the picture given below and tell us which taxes exist before GST and now submerged in GST, तो ये भी हमने बताया, डिस्कस किया। Taxes that existed before excise, custom, VAT, entertainment tax, central, uh, sales tax, service tax, octroi, etcetera. All these taxes are submerged under GST, that is why GST is one nation, one tax, one market. GST is effective from 1 July 2017. बहुत Important डेट है ये इतिहास की, सबसे बड़ा टैक्स के अंदर चेंजेस किए गया था, इस दिन से अप्लाई हुआ गया था, ठीक है ना। चेंजेस तो पहले से कोशिश चली रही थी। अब इनवॉइस का तो हम डिस्कस नहीं करेंगे, और हमने जो जीएसटी नंबर होता है उसको हमने डिस्कस कर लिया है। अब ये important teacher, all goods are classified by giving numerical code called S N, S N S, sorry, H S N code, ये बहुत Important है। It is quoted, oh, sorry, it is quoted in the tax invoice. Full form of HSN is harmonized system of nomenclature, मतलब ये ऑल ओवर वर्ल्ड ये सिस्टम फॉलो किया जाता है ताकि कोई भी गुड्स है, हर गुड्स को नंबर दिए गए हैं ताकि उस गुड्स का क्या हो सके, पहचान हो सके, ठीक है। जैसे आपका नाम है, ठीक है, आपका जिस दिन जन्म हुआ आपको एक नाम से पहचाना गया है तो बच्चा बराबर है, तो आपको नाम दिया गया, वैसे ही हर गुड्स को क्या गया दिया जाता है, यहाँ पे नाम दिया जाता है और ये सिस्टम ऑलरेडी बना हुआ है। As usual there is the name of the shop, address, state, date, invoice number, mobile number and email ID also in the tax invoice. तो वो सब चीज़ें होती हैं, तो बिल बनता है।
बिल पे हम बाद में देखेंगे। अब कुछ रेट्स है टैक्सेस के, ठीक है, जो कुछ चीज़ है उसके ऊपर जीरो टैक्स, जिसका आप खरीदते हो बेचते हो आपको टैक्स भरना है, जैसे essential commodities like food grains, fruits, vegetable, milk, salt, earthen pots etcetera, इन सब पे कोई टैक्सेस नहीं लगने वाले, गवर्नमेंट ने पहले ही बोल दिया। फिर चैरिटेबल एक्टिविटीज जो ट्रस्ट करता है, transport of water, water, use of roads and bridges, public library, agriculture related services, educational and health care services etcetera, इन सब पे टैक्सेस लगते नहीं हैं। फिर है पाँच परसेंट का स्लैब, जहाँ पे कॉमनली यूज आइटम्स है LPG, cylinder, tea, coffee, honey, ठीक है ना। फिर है आपका वेजिटेबल, स्पाइसेस, स्वीट्स एक्सेट्रा, जहाँ पे पाँच परसेंटेज है। सर्विसेज हो जाए तो रेलवे ट्रांसपोर्टेशन, आप गुड्स ट्रांसपोर्ट करते हो, बस में आप बैठते हो, टैक्सी में बैठते हो, एयरपोर्ट, हवाई जहाज़ पे उठते हो एयरपोर्ट पे, वहाँ पे भी आपको टैक्सेस भरना है। होटल में खाना वगैरह खाते हो, वहाँ पे आपको भरना है। फिर स्टैंडर्ड रेट है बारह परसेंटेज है, और over a period time government इसको चेंज करती रहती है, ठीक है ना, अपने हिसाब से तो चेंजेस होते रहते हैं। बारह परसेंट पे कंज्यूमर गुड्स, बटर, घी, dry fruits, jam, jelly, sauce, pickle, mobile phone, मतलब देखो जैसे जो ज़्यादा कंजम्पशन वाली चीज़ें वहाँ पे कम रेट है, जो चीज़ के बिना आप जी सकते हो वहाँ पे ज़्यादा टैक्स है। फिर अठारह परसेंट है आपका marble, granite, perfume, metal items, computer, printer, monitor, CCTV etcetera, courier services, outdoor catering, ठीक है, शादी वगैरह में आउटडोर कैटरिंग होती है, circus, drama, cinema, exhibitions, currency exchange, broker service in share trading, ये आगे आएगा आपको ब्रोकर ट्रेडिंग, ये बहुत Important है, ठीक है, अरे सॉरी। फिर आपके पास यहाँ पे highly rated goods, that is goods, luxury, जहाँ पे अट्ठाईस परसेंट टैक्स है, motorcycle, spare parts, luxury cars, पान मसाला जो गुटखा वगैरह सब चीज़ें हैं, वैक्यूम क्लीनर की लोग वो ज़्यादा कंज्यूम ना करें तो उनको क्या डिमोटिवेट करने के लिए भी टैक्सेस लगाए जाते हैं। डिश वॉशर, भाई हाथ से क्या करो, साबुन लगाओ, विम बार दो बूंद लो, पानी पिलाओ, धो दो, बराबर है। डिश वॉशर यूज़ करोगे अट्ठाईस परसेंट पे करो। Washing machine, fridge, tobacco products, फिर क्या है, aerated water etcetera, five star hotel, amusement park, water park, theme park, casino, race course, IPL games, air transport, business card. अब आपको अगर नए रेट्स देखने हैं तो आपको central W W dot C B S, C B E C dot G O V dot in पे आपको जाना है, central board and excise and custom की वेबसाइट पे, वहाँ पे आप रेट्स देख सकते हो, ठीक है। ये रेट चेंज होती रहती है। देखो नोट है, the rates and types of GST are prescribed by the government at the time of writing this chapter. देखो क्या लिखा है, जब ये बुक बनी है तब GST rates are subject to change, electricity, petrol, diesel are not purview, ये अभी तक जीएसटी का पार्ट बने नहीं है और उस टाइम बुक बनी थी तभी भी नहीं थे, आज की तारीख में भी ये पार्ट अभी तक बने नहीं है, जब बनेंगे आपको न्यूज़ चैनलों में पता चल जाएगा। अब हम आते हैं पहले एक्सरसाइज के sums पे, ठीक है। अब यहाँ पे हमें कैसे सॉल्व करना है, कुछ concepts हैं वो आपको समझने हैं।
ठीक है, सबसे पहले आपको क्वेश्चंस देखो कैसे मैंने क्या किया है यहाँ पे, ये आपके लिए शीट्स मैंने बनाई है, आपको मिल जाएगी आपके ग्रुप्स में, ठीक है, व्हाट्सएप ग्रुप में। अब देखो practice set number 4.1 based on CGST and SGST, पूरा का पूरा चैप्टर देखो आपके लिए सिंप्लीफाई कर दिया है। कैसे टाइप्स के यहाँ पे sums आएंगे, rate, find GST amount, taxable amount, full fledged sum जो है और डिस्काउंट वाले sums. उसके नीचे problem सेट इस चैप्टर में दो है, problem सेट फोर ए और क्या आपके पास फोर बी, ठीक है। तो फोर ए में भी कौन से sums क्लासिफाइड है इस सेक्शन में वो भी मैंने आपको दे दिया है। पहला वाला किसके ऊपर बेस्ड है, रेट के ऊपर। जैसे कि हम यहाँ पे समझते हैं क्या रेट की बातें हो रही है। जीएसटी के दो हाथ है, ठीक है, मतलब दो पार्ट है, एक है एसजीएसटी और दूसरा है सीजीएसटी, ठीक है। इसके अंदर जो एस है ये क्या स्टेट क्या डिनोट करता है, स्टेट, और सी क्या डिनोट करता है, सेंट्रल, ठीक है। अगर कोई चीज की रेट है, अगर कोई चीज की रेट है कितना, 18%, कितना 18, तो दोनों स्टेट और सेंट्रल हाफ हाफ क्या करेंगे, डिस्ट्रीब्यूशन कर लेंगे। क्या करेंगे, हाफ हाफ डिस्ट्रीब्यूशन, मतलब ये कितना हो जाएगा 9%, ये भी कितना हो जाएगा 9%। ये आपको समझ में आया। सपोज ऐसा चीज आपको दिया हो, एसजीएसटी 9% है और सीजीएसटी और जीएसटी ढूंढने बोला है, तो अब देखो अगर ये 9 है तो ये भी 9 है, हाफ हाफ है ना, तो ये भी कितना होगा, 9 होगा। चलो मैं दूसरा एग्जांपल लेता हूँ। अगर ये 2.5 है तो सीजीएसटी भी 2.5 होगा। इसका मतलब आपने क्या रिलेशन निकाला, परसेंटेज साइन होगी, आपने ये चीज यहाँ पे सिद्ध की, क्या सिद्ध की सबसे पहले कि rate of SGST is equal to rate of CGST, ये लिख देना। जो भी रेट एसजीएसटी का होगा वही रेट किसका होगा, सीजीएसटी का होगा। ये आपने समझ लिया। नेक्स्ट, जो भी रेट एसजीएसटी का है और सीजीएसटी का है मिला के किसका रेट बनेगा, जीएसटी का बनेगा, that is how much, 5%। इसका मतलब आप एक और चीज बोल सकते हो कि what rate of GST is nothing but 2 times rate of SGST और 2 टाइम्स रेट ऑफ CGST। या तो आपको SGST के साथ 2 के साथ मल्टीप्लाई कर लो या CGST के साथ 2 मल्टीप्लाई कर दो, आंसर तो ऊपर वाला ही आएगा 5, नाइन प्लस नाइन एटीन या नाइन टू जा एटीन, बात तो एक ही है। एक और रिलेशन आप निकाल सकते हो यहाँ पे, क्या, rate of CGST plus rate of SGST। तो ये आपको तीन चीज करो, कुछ भी करो, आपके आंसर्स अपने आप आएँगे, ठीक है। तो देखो कैसे आपको ध्यान रखना है, कोई भी रेट होता 28, जीएसटी का रेट 28 तो हाफ कितना हुआ 14 14, या तो सीजीएसटी का रेट 14 दिया है तो एसजीएसटी का भी 14, 14 प्लस 14 28। तो ये क्लियर हुआ आपको। और उसी के साथ हमने फॉर्मूला भी लिख लिए, समझ लिए, रट्टा मारने का बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। Rate of SGST is always equal to rate of CGST, rate of GST, ये रेट ऑफ जीएसटी कहाँ से आपको मिलेगा, जो भी रेट होगा, अगर आपको क्वेश्चन में एसजीएसटी का दिया होगा तो मल्टीप्लाई बाय 2 कर दो तो आपको जीएसटी मिल गया। और अगर सीजीएसटी का रेट है उसको मल्टीप्लाई 2 कर दो, जीएसटी का मिल गया। अगर सीजीएसटी दिया है तो एसजीएसटी तो इक्वल हो गया। या तो फिर रेट ऑफ सीजीएसटी और एसजीएसटी को क्या कर दो, ऐड कर दो, आपका काम वैसे ही बन जाएगा। क्लियर है पक्का? चलो ये आप लिख लो। फिर हम बढ़ते हैं एक्सरसाइज नंबर 4.1 का फर्स्ट सम और सेकंड सम उस कैटेगरी का है, उसको हम क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे, ठीक है। चलो बढ़ते हैं आगे। अभी क्वेश्चन नंबर 1 और 2 किसके ऊपर बेस्ड है, रेट के ऊपर बेस्ड है। तो इसको आप क्या करते हैं, हम कंप्लीट करते हैं और क्या करेंगे, इसको सॉल्व करते हैं। That is based on rate. और कौन से सम है, दो सम है यहाँ पे हमारे पास, that is question number 1 and question number 2। Question क्या है यहाँ पे, सबसे पहले पवन मेडिकल सप्लाईज मेडिसिन, मतलब एक पवन मेडिकल है, क्या करता है, दवाइयाँ बेचता है, ठीक है। On same medicine the rate of GST is 12, तो रेट ऑफ जीएसटी कितना है, कुछ पे 12% है। Then what is the rate of CGST and SGST। सबसे पहले हम लिखते हैं यहाँ पे गिवन क्या दिया है आपको, rate of GST on medicine is equal to 12% यही दिया ना, ठीक है ना। और क्या है आपके पास, टू फाइंड, क्या ढूंढना है आपको, आपको ढूंढना है rate of CGST and rate of SGST। अब आपको जो मैंने बताया था, क्या बताया था, Top पे जीएसटी होगा, Top पे क्या होगा, जीएसटी जिसका परसेंटेज कितना है 12, और बाकी दोनों क्या है हाफ है ना, that is six percentage, six percentage, आपका काम हो गया। ठीक है, तो ये देखो चलो सॉल्यूशन करते हैं। यहाँ पे क्या ढूंढना है आपको, रेट ऑफ जीएसटी ढूंढना है, तो चलो ढूंढते हैं। Rate of CGST is nothing but half of rate of GST. ये भी जब टू टाइम्स है तो ऑटोमेटिकली हाफ हो गया, तो जो भी रेट जीएसटी का है उसको क्या करोगे, हाफ करोगे तो ये भी मिल जाएगा, that is twelve, that is how. ठीक है ना, आप क्या मिल गया आंसर इसका, हाफ किया तो क्या मिल गया आपको, सिक्स मिल चुका है। तो अब आपको ढूँढने क्या बोला था, आपको ढूँढने बोला था यहाँ पे रेट ऑफ जीएसटी, तो आपने रेट ऑफ जीएसटी क्या किया है, ढूंढ लिया है, that is rate of sorry CGST ढूँढने बोला था, that is how much, six percentage. ठीक है ना, अब हमको पता है since we know what rate of CGST is equal to rate of SGST, that is how much, कितना बताओ, therefore rate of SGST is also equal to six percentage. यही चीज मैंने आपको बताई ना यहाँ पे कि जो भी रेट यहाँ पे होगा वही रेट यहाँ पे इक्वल होगा किसका, सीजीएसटी का और एसजीएसटी का रेट हमेशा क्या होगा, सेम होगा। एक रेट मिल गया, उसके बाद आप इक्वल लिख दो और सेकंड काम आपका ऐसे ही हो जाएगा। तो फाइनल स्टेटमेंट आप लिख देना, क्या लिखोगे, rate of SGST is equal to, या sorry rate of SGST and CGST is equal to six percentage. ठीक है, आराम से लिख लो पूरा सम, फिर आगे बढ़ते हैं। इससे आपने देखो एक और रिलेशन क्या निकाला, ये रहा रेट ऑफ, अगर एस जी एस टी और सी जी एस टी निकालना is equal to half of rate of GST. तो आपने जो लिखा ना स्टार्टिंग में, ये चार पॉइंट आप लिख लेना, अगर ये मिस हुआ है तो ये वाला लिख लो, क्योंकि जीएसटी का रेट क्या है, जो भी अगर अट्ठाईस परसेंट है तो नीचे दोनों देखो ना, टेरेस पे क्या होगा, Top अट्ठाईस, हाफ हाफ, तो उसका रेट ढूंढना है तो हाफ ऑफ किसका, जीएसटी का। ठीक है ना, तो ये वाला काम आपको ऐसे करना है। ठीक है, चलो बढ़ते हैं अभी सेकंड क्वेश्चन की ओर। On certain article if rate of CGST is how much, nine percentage, then what is the rate of SGST and GST। तो ये बहुत सिंपल है, चलो करते हैं। क्या दिया हुआ है हमें क्वेश्चन में, गिवन।
रेट ऑफ क्या दिया हुआ है, rate of CGST is equal to nine percentage और टू फाइंड क्या ढूँढने बोला है, ढूँढने बोला है हमें rate of SGST and rate of GST, ठीक है। तो अगर हम यहाँ पे हमारा वर्किंग करते हैं, जीएसटी ऊपर होता है हमेशा, तो यहाँ पे एसजीएसटी होगा और यहाँ पे क्या होगा, सीजीएसटी होगा। आपको कौन सा रेट दिया हुआ है यहाँ पे, रेट ऑफ जीएसटी दिया हुआ है कितना, नाइन परसेंटेज। अगर ये नाइन है तो एसजीएसटी क्या होगा, इक्वल होगा, तो ये भी कितना हो जाएगा, नाइन परसेंटेज हो जाएगा। और जीएसटी Top पे ऊपर है, मतलब क्या होगा, डबल, दैट इज नाइन टू ज़ा एटीन परसेंटेज। तो ये आपका काम देखो इस तरीके से हो गया, समझ लो क्या बता रहा हूं मैं। अब इसको आपको उतारना है सॉल्यूशन में। सॉल्यूशन क्या, rate of CGST is equal to rate of SGST, therefore rate of SGST is always equal, तो ये कितना आंसर आ गया, नाइन परसेंट आ गया ना। तो आपका देखो काम इस तरीके से बन गया, क्योंकि जब आप उस तरीके से यहाँ पे वर्किंग कर देते हो ना, तो बाद में आपको सिर्फ क्या करना है, जो आपने समझा हुआ है, देखो फॉर्मूला तो कोई लर्न करना नहीं है, मैं कोई लर्न करवाता ही नहीं हूँ, तो आपने समझा, अपने आप सॉल्व किया, फॉर्मूला अपने आप बनता रहा। वैसे ही आपको ढूंढना अभी नेक्स्ट रेट ऑफ जीएसटी, ये क्या होगा, टू टाइम्स रेट ऑफ जो आपको अच्छा लगे, एसजीएसटी अच्छा लगे तो एसजीएसटी, जीएसटी अच्छा लगे तो जीएसटी, मतलब सी लगाना, सीजीएसटी दोनों एक साथ मत लेना। तो two into nine is how much, eighteen percentage. तो ये आपका सेकंड सम भी यहाँ पे क्या हुआ है, कंप्लीट हो गया है। तो इसी के साथ हमने जो रेट वाले sums थे वो पूरे के पूरे कंप्लीट कर दिए हैं। आप प्लीज़ ये लिख लो और फाइनल स्टेटमेंट भी लिख लेना, ताकि आपका काम क्या हो जाए, पहले दो सम अच्छे तरीके से हमारे पूरे के पूरे कंप्लीट हो गए, ठीक है।
प्रैक्टिस सेट में हमारा कंप्लीट हो चुका है। अब देखो क्या है अभी फाइव जीएसटी अमाउंट। अब जीएसटी अमाउंट क्या होता है ये जरा सा अभी हम लोग जैसे ही क्वेश्चन पढ़ेंगे फिर कॉन्सेप्ट फिर क्वेश्चन का सॉल्यूशन, क्लियर है। तो अब पैटर्न तुमको समझ में आ गया होगा हम कैसे ही कंप्लीट करने वाले हैं। अब देखो यहाँ पे क्या दिया हुआ है, Messrs Real Paint sold two tins of lustre paint, मतलब कितना टिन बेचा है लस्टर पेंट का यहाँ पे, two tins of lustre paint and taxable value. अब ये पहली बार टैक्सेबल वैल्यू आया वर्ड, ये मैं एक्सप्लेन करूंगा। In each of each tin is rupees two thousand eight hundred. मतलब जब भी शॉप पे जाते हो तो क्या करते हो, पहले चीज़ परचेज करते हो, बाबा ये माल कितने का मिलेगा, ये गुड्स कितने का मिलेगा, बराबर है। तो उसके बाद क्या पूछते हो, भाई इतना क्वांटिटी लूंगा, कुछ डिस्काउंट मिलेगा क्या। अब यहाँ पे डिस्काउंट भी नहीं है तो वही प्राइस पे तुम खरीदोगे अगर तुमको चीज़ खरीदनी है। उसके बाद उसके ऊपर क्या होगा, एक्स्ट्रा टैक्स कलेक्ट करेगा, कौन टैक्स करेगा, अपना शॉपकीपर। तो यही चीज़ है। और रेट ऑफ जीएसटी दिया हुआ कितना, ट्वेंटी एट, ट्वेंटी एट बोला तो Top मोस्ट, उसके दो हाथ दैट इज हाफ, एसजीएसटी और सीजीएसटी, यहाँ पे कितना हो जाएगा, फोर्टीन, फोर्टीन परसेंटेज हो जाएंगे। देख, देख लेंगे यहाँ पे ये फोर्टीन परसेंट होगा और ये भी कितना होगा यहाँ पे फोर्टीन परसेंट होगा। और क्या ढूंढने बोला अभी यहाँ पे, Then find the amount of CGST and SGST. इसके पहले हम लोग रेट ढूंढ रहे थे, क्या ढूंढ रहे थे? रेट। अब यहाँ पे अमाउंट पूछा है, क्या पूछा है यहाँ पे? अमाउंट। तो चलो देखते हैं, स्टार्ट करेंगे, समझ में आ जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 3। अब सबसे पहले क्या लिखते हैं हम? गिवन लिखते हैं, बराबर है। उसके बाद हम सोचेंगे क्या करना है, कैसे करना है। गिवन के अंदर क्या दिया हुआ है? मैसेज, और ये सब लिखना कहाँ से तुमको, ये सब क्वेश्चन से ही बनाना है। आप क्वेश्चन साथ में बा-, बाजू में रखना, ये सब चीजें क्वेश्चन से बनेगी। मैसेज रियल पेंट, बराबर है। अब क्या है यहाँ पे? Sold 2 tins of lustre paint at rupees two thousand, two thousand eight hundred each. मतलब एक चीज का प्राइस कितना है? 2800। अगर दो बेचा तो मल्टीप्लाई बाय 2, 3 बेचा मल्टीप्लाई बाय 3, जितने नंबर ऑफ क्वांटिटीज बेचोगे मल्टीप्लाई हो जाएगा ना, क्योंकि पर यूनिट का कॉस्ट है, बराबर है, पर यूनिट कॉस्ट दिया हुआ है। If the rate of GST, और साथ में क्या दिया हुआ है हमको? रेट ऑफ जीएसटी का रेट है, that is GST rate is equal to 28%। और क्या ढूँढने बोला है? To find, to find amount of CGST and amount of SGST। मतलब इसके पहले जो सम किए थे, यहाँ पे हमको क्या दिया रहता था, ये अमाउंट के बदले हमारे पास क्या था, रेट था। क्लियर है? ये अमाउंट के बदले हमारे पास क्या था, रेट था। मतलब जब तक रेट नहीं आएगा तब तक अमाउंट आने वाला नहीं है। तो जो पहले दो सम किए थे उतना तो आप सॉल्व करना ही करना है, उसका एक्सटेंशन क्या होगा, अमाउंट का सॉल्यूशन होगा। वो कैसे होगा जरा देखते हैं। तो पहले रेट तक तो लेके आ जाए। तो अब मेरे को क्या पता है, सॉल्यूशन लिख देता हूं मैं। चलिए अब सॉल्यूशन के अंदर हम क्या करेंगे, हमको क्या दिया हुआ है, rate of GST is equal to 28%. Since rate of CGST and rate of SGST is nothing but half multiply by rate of GST. तो जो भी रेट जीएसटी का है that is multiply by 28, उसको करोगे तो कितना मिल जाएगा, 14%। तो मेरे को क्या मिल गया, Rate of CGST and SGST is equal to 14%। मतलब रेट तो मिल गया। अब ये क्या था, कुछ नहीं था ना, पहला जो दो किया था उसी के जैसा है। अब रेट मिल गया। अब हम क्या ढूंढते हैं, प्राइस ढूंढते हैं, मतलब टैक्सेबल वैल्यू। क्या ढूंढते हैं हम लोग, जिस पे टैक्स लगाना है। तो जरा समझने की कोशिश करो क्या होता है यहाँ पे, मैं वापस से बता दूंगा सम कंप्लीशन के बाद। अब मेरे को क्या दिया हुआ है, cost of 1 tin of Lustre paint is equal to rupees 2800। हमने कितने शॉपकीपर ने कितने बेचे हैं, दो बेचे, तो क्या ढूंढना पड़ेगा, cost of 2 tins of Lustre paint. इसके अंदर जो तुम सोचते हो ना उसी को लिखना है, ऐसा कुछ नहीं वर्ड problem अरे यार लर्न, लर्न करना है, कुछ नहीं बाबा, कुछ नहीं करना है, बहुत सिंपल है। That is 2 into 2800, clear. तो आंसर क्या मिलेगा, रुपीज 5600। अभी ये जो अमाउंट है दिस इज ओवरऑल अमाउंट। क्या है ये amount, this is overall amount. इसके ऊपर क्या लगने वाला है अभी, टैक्स लगने वाला है, मतलब this is the taxable value. तो ये जो ढूंढा है हम लोग ने, टैक्सेबल वैल्यू ढूंढा है 5600। अब इसके ऊपर क्या लगाते हैं हम, अमाउंट ऑफ, हमको क्या ढूंढने बोला था यहाँ पे, find out the rate, find out the amount of CGST and SGST. तो अब हम ढूंढते हैं, therefore amount of CGST is equal to taxable value multiply by rate of CGST. तो टैक्सेबल वैल्यू कितना है, 5600 multiply by 14 percentage, that is nothing but 5600 multiply by 14 upon 100. तो इसको जब सॉल्व करोगे तो क्या मिल जाएगा तुमको, इसका आंसर मिल जाएगा। और इसका आंसर कैसे होगा, ये दो जीरो दो जीरो कैंसिल, और लास्ट में क्या करना है, 56 मल्टीप्लाई बाय 14। तो इसको सॉल्व करोगे तो क्या मिल जाएगा आंसर। इसको सॉल्व कर लेना, मल्टीप्लाई कर लेना, तो देखो आंसर कितना मिलता है यहाँ पे, 784 रुपीस। मतलब एक बंदा जब शॉपकीपर शॉप के शॉप में आता है तो क्या करता है, 5600 के पेंट खरीदता है, बराबर है। पेंट खरीदने के साथ, और ये पेंट खरीदा, ये क्या हो गया, टैक्सेबल वैल्यू। क्या हो गई ये, टैक्सेबल वैल्यू। ये प्राइस बेच के, सॉरी ये प्राइस पे करके क्या वो पेंट लेके जा सकता है क्या? नहीं। ये प्राइस पे क्या हुआ है, सिर्फ सौदा हुआ है, पेंट का बॉक्स रखा गया है टेबल पे और बोला ये आपको लेके जाना है, इसके लिए आपको पे करने 5600 प्लस टैक्स पे करना है। क्या पे करना है, टैक्स पे करना है। टैक्स कितना पे करना है, दैट इज 784 भरना है तुमको, सीजीएसटी भरना है, 784 भरना है तुमको, एसजीएसटी के जो भी अमाउंट, अगर रेट सेम है सीजीएसटी और एसजीएसटी के तो उसके अमाउंट भी दोनों क्या होने वाले हैं, सेम होने वाले हैं। तो ये अमाउंट, टोटल अमाउंट जब वो पे करेगा इंसान, तब वो क्या कर सकता है, अपने साथ पेंट लेके जा सकता है। तो मेरे को अमाउंट ऑफ जीएसटी तो मिल गया, अब मेरे को क्या ढूंढना है, मेरे को, हमको पता है since Amount of CGST is equal to amount of SGST. Therefore, amount of SGST is also equal to 784. Final statement लिखना मत भूलना। फाइनल स्टेटमेंट क्या होगा? Amount of SGST and amount of CGST is equal to rupees 784. तो ये चीज़ करना कभी भी मत भूलना। वर्ड problem जब भी सॉल्व करो क्या करना है, गिवन टू फाइंड और सॉल्यूशन, उसके बाद फाइनल स्टेटमेंट लिखने के बाद ही सम को क्या करना, एंड करना। ठीक है, एक सम को क्या कर लो, लिख लो जरा, मैं रखता हूँ यहाँ पे, तो देख लो क्या कुछ गलतियाँ हुई हैं, जो भी करेक्शन करना कर लो, नोट्स खुद से बना के चलना, जो मैं बता रहा हूँ समरी जो चल रही है हमारी बराबर है, उसके हिसाब से लास्ट के अंदर ये चैप्टर तुम्हारा तुम दो घंटे के अंदर क्या कर सकते हो, इसको डिटेल में सॉल्व करके एग्जाम के दो दिन पहले और लास्ट दिन कौन सा सम देखना है, क्या करना है, वो सब कुछ तुम बना के रख सकते हो। एक और काम कर सकते हो, जो प्रैक्टिस सेट चल रहा है उसके ऊपर जैसे फर्स्ट सम किया हमने, सेकंड सम किया, अभी थर्ड सम के अंदर फर्स्ट सम सेकंड सम का भी रेफरेंस आ गया, तो जब तुम्हारा प्रैक्टिस हो जाए ना एक बार, फर्स्ट सेकंड सम मत करना, डायरेक्टली थर्ड सम करना, पहले दो कवर हो गए, क्योंकि हमको जब भी पढ़ाई करने बैठो फर्स्ट टाइम तो देखो समय लगेगा, सेकंड टाइम थोड़ा कम, थर्ड टाइम थोड़ा कम, जब एग्जाम के टाइम तक आए हमको ये पूरा कंसाइज करना है बहुत सही तरीके से सिस्टमेटिकली। ठीक है, ये भी लिख लो, मैं रखता हूँ यहाँ पे थोड़ी देर के लिए। तो जो भी करेक्शन है तुम क्या कर सकते हो यहाँ पे कर सकते हो। बहुत सिंपल तरीके से खत्म हुआ है यहाँ पे ये हमारा और एक सम। बढ़ते हैं आगे नेक्स्ट सम करने के लिए, नेक्स्ट सम करेंगे हम लोग, नेक्स्ट सम पढ़ते हैं, आ जाओ फटाफट क्वेश्चन। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। अभी कौन सा सम है, थर्ड सम हो गया, अभी थर्ड सम कंप्लीट किया जस्ट हम लोगों ने। फाइंड द जीएसटी अमाउंट, आप समझ रहे हो जीएसटी अमाउंट कैसे आया। अब फोर्थ सम पढ़ते हैं। फोर्थ सम के अंदर देखो क्या दिया हुआ है यहाँ पे, the taxable value of wrist watch belt. अब ऑलरेडी टैक्सेबल वैल्यू मतलब ये प्राइस में क्या होने वाली है, डील लॉक हो चुकी है, मतलब बंदा आया था शॉप पे, बात हुई थी, वॉच बहुत सारी पड़ी थी शॉप के अंदर डिस्प्ले में, वॉच सिलेक्ट कर ली, बोला पूछा भैया ये चीज़ का प्राइस कितना है, तो बोल दिया दुकानदार ने फाइव एटी सिक्स रुपीज़ क्या है इसकी परचेज प्राइस है, और यही चीज़ पे आपको टैक्स लगने वाला है। रेट ऑफ जीएसटी मतलब ऊपर Top पे टेरेस बराबर है, कितना दिया हुआ है 18%, उसके और what is the price of the belt for the customer. अभी कस्टमर के लिए ये डिफरेंशिएशन नहीं पड़ता है भाई, स्टेट के लिए पे कर रहा है उसको तो पे करना ही करना है, वो तो दोनों मिला के एट द एंड ये बेयर कौन करने वाला है, कस्टमर ही करने वाला है। अब पूछा हुआ है what is the price of the belt for customer. अब जरा ये चीज जरा समझना, जरा देखो मैं कैसे क्या करता हूँ यहाँ पे।
अब देखो सबसे पहले समझने की कोशिश करो, कोई भी शॉप में जाए सबसे पहले क्या पूछेगा भाई, ये चीज़ की कॉस्ट क्या है, क्या पूछेगा सबसे पहले? कॉस्ट। तो दुकानदार बोलता है सौ रुपए की चीज़ है, बराबर है। अब दुकानदार बोलता है सौ रुपए में ये चीज़ मिलेगी। अब जो खरीदने गया कस्टमर, कस्टमर बोलता है मेरे को पाँच क्वांटिटी चाहिए। कितनी क्वांटिटी चाहिए? पाँच क्वांटिटी। तो ये हंड्रेड मल्टीप्लाई बाय पाँच, क्योंकि क्वांटिटी कितनी सिलेक्ट की गई है यहाँ पे, पाँच। अब टोटल प्राइस कितना हो गया? फाइव हंड्रेड हो गया, क्योंकि हंड्रेड इंटू फाइव कितना हो जाएगा? फाइव हंड्रेड। तो ये पाँच सौ रुपया क्या बन गया यहाँ पे? टैक्सेबल वैल्यू, मतलब इस चीज पे क्या लगने वाला है? टैक्स लगने वाला है। अब इसके ऊपर टैक्स सपोज लगता है कितना परसेंटेज, मैं एग्जांपल ले लेता हूँ, यहाँ पे कितना लग रहा है? ट्वेल्व परसेंटेज लग रहा है। कितना लग रहा है यहाँ पे? ट्वेल्व परसेंट। ट्वेल्व परसेंट कितना होगा? Sixty rupees. चलिए टैक्सेबल वैल्यू कितना लग रहा है यहाँ पे? ट्वेल्व रुपीज। ट्वेल्व परसेंटेज क्या लग रहा है टैक्स, तो ये कितना आंसर आ रहा है हमारा? Sixty rupees. अब ये चीज जो टैक्स पे करेंगे, ये ट्वेल्व कौन सा है? जीएसटी दोनों है, बराबर है। अब इसका कितना हो जाएगा? थर्टी रुपीज, थर्टी रुपीज। पर कस्टमर तो ये प्राइस ही पे करने वाला ना सिक्सटी, ये तो शॉपकीपर ने क्या किया हुआ है, उसको क्या किया हुआ है, डिवाइड किया हुआ है, ताकि वो बराबर पैसे क्या करे, गवर्नमेंट के खाते में डाल सके, डाल सके, ठीक है। तो ये सिक्सटी, तो ग-, कस्टमर ने कितने पे किए? Five hundred plus sixty, that is five sixty. So हमको यहाँ पे यही ढूंढना है। तो मैं बोल सकता हूँ amount paid by customer is nothing but taxable value plus amount of GST. इसके बाद इसके अंदर पहले एक डिस्काउंट और एक आता है, जब वो सम आएगा तब मैं ये चीज बताऊंगा। अब चलिए करते हैं नंबर फोर्थ। चलिए यहाँ पे गिवन क्या था हमारे पास? गिवन था यहाँ पे taxable value of wrist watch is equal to rupees five eighty six. और क्या दिया हुआ है हमको? Rate of GST is equal to eighteen percentage. अब डायरेक्ट सॉल्यूशन में हमको क्या ढूंढना है? Amount paid by Amount paid by customer, बराबर है। सॉल्यूशन की ओर बढ़ते हैं। सबसे पहले रेट दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है हमको, 18%। यहाँ पे हाफ हाफ करने की जरूरत है क्या? बिल्कुल भी नहीं, क्यों हमको पूछा गया क्वेश्चन के अंदर भाई कस्टमर ने कितने में वो चीज रिस्ट वॉच खरीदी, उसका वैल्यू इतने में खरीदी, मल्टीप्लाई बाय टैक्स, तो टोटल प्राइस क्या करने वाला है, परचेज प्राइस प्लस टैक्स या तो टैक्सेबल वैल्यू प्लस जीएसटी। तो करते हैं सबसे पहले हमारे पास है rate of GST is equal to 18% और क्या हमारे पास taxable value is equal to rupees 586। तो मैं इससे क्या ढूंढ सकता हूँ, amount of GST is nothing but taxable value of taxable value of wrist watch multiply by rate of GST. Taxable value कितनी है, 586 मल्टीप्लाई बाय 18%, that is nothing but 586 into 18 upon 100। तो क्या करो, सिंपल 586 को मल्टीप्लाई कर दो 18 से और नीचे से क्या कर देना, डिवाइड कर देना 0, दैट इज 586 इंटू 18 करोगे तो आंसर आएगा 10548 अपॉन 100। तो ये पॉइंट पीछे से दो डाल देना, दैट इज 105.48 रुपीज। ये क्या है, टोटल जीएसटी अमाउंट है। अगर सपोज इसके बाद मेरे को अमाउंट ढूंढना पड़ता, अगर ये चीज़ लिखनी नहीं है सॉल्यूशन में, जस्ट मैं बता रहा हूँ, अगर लिखना होता अमाउंट ऑफ एसजीएसटी और अमाउंट ऑफ सीजीएसटी, तो ये क्या हो जाता, 105 का जो अमाउंट आया है क्या 105.48 डिवाइड बाय 2 कर दोगे तो आंसर कितना मिलेगा, 52.74, 52.74। पर ये करना नहीं है, मैं साथ साथ में एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा चीज़ें एक्सप्लेन करता रहूँगा। यहाँ पे पूछा गया सिर्फ कस्टमर ने कितना पे किया हुआ है, वही पूछा गया है तो हम वही लिखेंगे। देयरफॉर क्या लिखोगे, amount paid by customer is equal to कितना था, 586 प्लस 52.74, सॉरी पूरा जीएसटी लेना ना, 105.48, तो ये कितना आंसर मिलेगा, Six ninety one point four eight. Final statement लिखना मत भूलना, क्या लिखोगे? Amount paid by customer is equal to rupees six ninety one point four eight. इस तरीके से फाइनल आंसर पूरा कंप्लीट करना, उसके बाद ही तुमको क्या करना है, लिख सकते हो। क्लियर है? कुछ गलती हो तो करेक्शन कर लो। दो मिनट के लिए मैं क्या करता हूँ, ये रखता हूँ यहाँ पे सॉल्यूशन, उसके बाद अगला सम करेंगे, दैट इज फिफ्थ सम। ये जो लिखा है मैंने कलर, कलर, कलर पेन से लिखा हुआ है, ये मत लिखना, ये चाहिए तो तुम आप क्या करना पेंसिल से साइड में लिख देना, ताकि सम जब पढ़ो रिवाइज करो तो इसके अंदर ऐसे वेरिएशंस भी आ सकते हैं। उसी तरीके से ये चीज़ें क्या करनी है हमको कंप्लीट करनी है। चलो अगले सम की ओर बढ़ते हैं। अब देखो क्या हुआ है हमारा, फाइंड जीएसटी अमाउंट। समझा जीएसटी अमाउंट कैसे ढूंढना? देखो रेट एक और बार रिवाइज कर देते हैं। रेट क्या थी? अगर रेट अगर दिया हुआ है फोर्टीन परसेंटेज बराबर है, अगर रेट दिया हुआ है सपोज ट्वेल्व परसेंटेज तो कितना लोगे? सिक्स, सिक्स परसेंटेज बराबर है। यही चीज़ अमाउंट पे, अगर अमाउंट दिया होगा बराबर है, कितना अमाउंट दिया होगा, अगर जो भी अमाउंट दिया होगा ट्वेल्व परसेंटेज, क्योंकि फाइंड द अमाउंट में भी रेट चाहिए, तो रेट जब तक नहीं आएगा twelve percentage, six percentage, six, ये जो रेट लिख रहा हूँ मैं, ये S G S T, G, S G S T और किसके लिख रही हूँ मैं, C G S T, S G S T, C G S T. अगर अमाउंट होगा वो भी इसी तरीके से मल्टीप्लाई होके अमाउंट हमको आंसर्स मिलेंगे। क्लियर है? तो ये जस्ट समझने के लिए, ये फिलहाल ये सब चीज़ क्या करनी है हमको देखना है, लिखना है और प्रैक्टिस करना है, उसी के बाद ये सब चीज़ें आएगी। भाई जैसे मैं समझा रहा हूँ वैसे ही मैं सॉल्यूशन के अंदर भी रख रहा हूँ, मैं सॉल्यूशन कुछ अलग नहीं रख रहा हूँ, जो हमने समझा उसके अलग कुछ भी नहीं है। अब देखो टैक्सेबल वैल्यू के लिए कौन सा सम है हमारे पास, सम नंबर फाइव। ये Important सम हो जाता है, जरा ध्यान से देखना फिफ्थ वाला सम। क्वेश्चन पढ़ते हैं। The total value with GST of a remote controlled toy car is one seven zero zero. Clear है? रेट ऑफ सीजीएसटी दे दिया कितना, eighteen percent is on the toys. Find the taxable value, GST and SGST. तो चलो शुरू करते हैं यहाँ पे। ये बहुत अच्छे से जरा सम समझने की कोशिश करना। देखो पहले कॉन्सेप्ट क्या है इसके अंदर। इसके पहले सम हम लोगों ने सॉल्व किए थे, क्या दिया था हमको, हंड्रेड रुपीज क्या है यहाँ पे प्राइस, क्या है यहाँ पे प्राइस, उसके ऊपर सपोज ट्वेंटी रुपीज़ क्या लग रहा है जीएसटी, टोटल कितना हो गया यहाँ पे गुड्स का प्राइस हो गया वन ट्वेंटी। पर अब यहाँ पे देखो जरा, ये चीज़ तो बहुत क्लियर है बाबा, सिंपल हंड्रेड रुपीज़ में खरीदा, इतना जीएसटी एक्स्ट्रा लगी, उसके बाद उसका प्राइस मिल गया। लेकिन यहाँ पे क्वेश्चन पूछा हुआ है टोटल वैल्यू विद जीएसटी, मतलब एक ऐसा अमाउंट है रिमोट कंट्रोल कार जो खरीदी गई है यहाँ पे, वो कस्टमर ने कितना पे किया वो, वो प्राइस दी हुई है। मतलब जो चीज़ है, जैसे कि अगर मैं मान लेता हूँ यहाँ पे वन सेवन सेवन जीरो, इसके अंदर सपोज कुछ ना कुछ तो टैक्स होगा, उसके ऊपर उसकी क्या होगी टैक्सेबल वैल्यू होगी, तो टैक्सेबल वैल्यू भी नहीं दिया हुआ है, टैक्स का अमाउंट भी नहीं दिया हुआ है, लेकिन ये वाला अमाउंट दिया हुआ है भाई कितने में परचेस की गई है। तो हम कभी भी, हमको बिल्डिंग पे चढ़ना है तो हम कभी भी क्या करेंगे, ग्राउंड फ्लोर से जाएंगे, फर्स्ट फ्लोर सेकंड फ्लोर, हम कभी भी ऊपर से नीचे आ सकते हैं क्या? हम नहीं आ सकते। वो एक तरीका है, वैसे ही हमको जाना है। तो यहाँ पे भी तरीका क्या होगा, सबसे पहले हमको टैक्सेबल वैल्यू पता होना चाहिए। नहीं पता है कोई दिक्कत नहीं है, आप क्या करो हंड्रेड रुपीज मान लो, टैक्सेबल वैल्यू हंड्रेड है। अब उसके ऊपर टैक्स लगता है, ये चीज़ मेरे को पता है। अगर सोचो कोई प्रोडक्ट हंड्रेड रुपीज़ का होता तो टैक्स कितना लग रहा है वहाँ पे एटीन परसेंट, मतलब वो चीज़ कितने की हो गई, एक सौ अठारह रुपये की हो गई। वैसे ही एक और प्रोडक्ट था जो यहाँ पे दिया हुआ है रिमोट कंट्रोल कार, कोई तो प्राइस पे उसका टैक्सेबल वैल्यू आया होगा, उसके बाद टैक्स लगा हुआ है, उसके बाद बेचा गया है, तो बेचने का प्राइस दिया हुआ है, तो बेचने का प्राइस कितना दिया हुआ है यहाँ पे हमको वन सेवन सेवन जीरो, तो उसका टैक्सेबल वैल्यू मेरे को पता नहीं है, तो टैक्सेबल वैल्यू ले लो question mark that is x, और इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो that is one seven seven zero multiply by hundred into hundred and eighteen. जब इसको सॉल्व करोगे तो मेरे को क्या मिल जाएगा, ये टैक्सेबल वैल्यू मिल जाएगा। अगर सपोज मैं बोल रहा हूँ सपोज ये टैक्सेबल वैल्यू आता है वन थाउजेंड सेवन हंड्रेड, बराबर है, तो ये बीच में डिफरेंस दिख रहा है, तो ये डिफरेंस ले लो, टैक्स कितना हो जाएगा, टैक्स सेवेंटी रुपीज, और उसका हाफ कर लो thirty five, C G S T, uh, thirty five हो गया सेंट्रल और थर्टी फाइव हो गया स्टेट। तो ये इस तरीके से कॉन्सेप्ट होगा। जैसे कि मैंने बताया यहाँ पे टैक्सेबल वैल्यू कितनी ली थी मैंने, हंड्रेड ली पहले, उसके ऊपर टैक्स कितना लगा अठारह, तो ये कितना हो गया एक सौ अठारह रुपये हो गया। यही तो चीज़ सेम है, यही तो चीज़ क्या है यहाँ पे सेम चल रही है, उसी को तो मेरे को देखना है, ठीक है। तो यही कॉन्सेप्ट है, ये लिख लो चाहिए तो ऊपर से पेंसिल से, बाद में कभी भूलना नहीं। पहले हमको क्या करना है, गिवन लिखते हैं, सम सॉल्व करते करते हम लोग क्या करेंगे, एक और बार इसको कंप्लीट कर देंगे। ये है हमारा number five, given total value with GST offer, total value of GST offer remote controlled car is rupees 1770. Rate of GST is nothing but equal to eighteen percentage. To find, क्या ढूंढने बोल रहे हैं हमको सम के अंदर, फाइंड द टैक्सेबल वैल्यू पहली चीज, सेकंड चीज ढूँढने बोल रहे हैं हमको CGST and SGST of the car, CGST and SGST of the car. Clear? अब चालू करते हैं सॉल्यूशन। अब हमको क्या दिया हुआ है, लेट द टैक्सेबल वैल्यू, मेरे को पता ही नहीं मैं चालू कहाँ से करूँ, जो मैं जिससे मैं बताया था। तो पहले मैं क्या करता हूँ, let the taxable value of car be 100। मैंने उसकी वैल्यू कितनी मान ली, 100 मान ली। अगर उसकी वैल्यू 100 है देन बराबर है value of car will be 118, क्योंकि टैक्स कितना लगा हुआ है, 100 लगा हुआ है, मतलब एक्चुअल कितने में बिकी है, 118 रुपए में बिकी हुई है, बराबर है। That is after tax. If taxable value of car, if taxable value of car is rupees X, then value of car is, value of car is equal to rupees 1770। तो यही चीज़ हमको चाहिए थी, मतलब अगर 100 रुपए की चीज़ है तो कितने में बिक रही है वो, 118, इतने में चीज़ बिकी है तो उसका वैल्यू क्या होगा, ये चीज़ लिखनी नहीं है समझने के लिए, तो उसका आंसर हो जाएगा दैट इज 1770 मल्टीप्लाई बाय 100 अपॉन 118। जब इसको सॉल्व करोगे तो आंसर मिल जाएगा 1770 डिवाइड बाय 118 कर दो तो आंसर कितना आएगा, 15। देयरफॉर 15 इंटू 100 टोटल कितनी वैल्यू होगी, 1500। मतलब 100 रुपए की चीज पे 118 रुपए टैक्स लग गया। 1500 की चीज कितने बिक रही है, 1770। तो डिफरेंस क्या होगा यहाँ पे, ये जीएसटी का अमाउंट होगा। कौन सा अमाउंट होगा, GST. Therefore amount of GST is equal to total price minus taxable value. Total price कितनी थी, 1770 माइनस 1500, तो कितना मिलेगा यहाँ पे, 270 रुपीस। तो अब मेरे को क्या पूछा गया था, therefore amount of SGST and CGST is nothing but half into amount of जीएसटी, ये चीज़ हम लोगों ने की थी ना स्टार्टिंग में, तो कितना हो जाएगा half into two seventy is equal to, दोनों को डिवाइड कर दो तो आंसर मिल जाएगा 135। फाइनल आंसर लिखेंगे पूरा। क्या पूछा था हमको, क्या पूछा था ढूँढने को, taxable value of car is equal to 1500। फिर पूछा था amount of SGST and CGST is equal to rupees 135। तो ये क्या बन जाएगा हमारा फाइनल आंसर। इस तरीके से हमने एक और सम कंप्लीट कर लिया। मैं वापस से रखता हूँ जी लिखने के लिए, ठीक है। इस तरीके से कंप्लीट कर लो, कुछ छूटा है तो देख लो sums के अंदर। उसके बाद क्या करेंगे हम लोग, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट सम की तरफ। बहुत सिंपल सम है ये वाले सम को क्या करना, उसी जो बुकलेट जो मिली मिलेगी उसके अंदर क्या करना, सर्कल कर देना इसको, ताकि क्या हो चार्ट के अंदर कि ये वाला सम जब भी एक्सरसाइज में हो, थर्ड वाला सम पहले दो कवर हो गए, बराबर है, फोर्थ वाला तो नॉर्मल था, थर्ड और हमको कौन सा फिफ्थ सम देखना है, और आगे कौन से इस तरीके से मार्क करके चलना, ताकि क्या बन जाए हमारे सॉल्यूशन ईजिली एक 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 हम क्या कर पाएंगे डिटेल में सॉल्व करके हमारे आंसर्स क्या होंगे आते रहेंगे। और चैप्टर का जो समरी समअप भी जो होगा, समाप्त जब करना पड़ेगा वो भी क्या होगा, बहुत easy तरीके से हमको क्या करना पड़ेगा, खत्म करना पड़ेगा। तो इस तरीके से ये सब लिख के ले लो। चलिए नेक्स्ट सम की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट सम यहाँ पे क्या दिया हुआ है अभी हमारे पास, फिफ्थ सम जस्ट हम लोगों ने सॉल्व किया। सिक्स सम देखो फुल फ्लेज सम, मतलब यहाँ पे सब कुछ आने वाला है। सब कुछ बोले तो टैक्सेबल वैल्यू होगा, जीएसटी होगा, एसजीएसटी होगा, उसका टोटल अमाउंट होगा। तो देखते हैं क्वेश्चन पढ़ते क्या है, ये ज़्यादा चेंजेस नहीं है इसके अंदर, जो अभी हम लोगों ने किया धीरे धीरे हम लोग फुल फ्लेज सम की तरफ ही बढ़ते जा रहे हैं। क्वेश्चन पढ़ लेते हैं next. Tip top enterprise supplied AC. अब ये क्या सप्लाई कर रहे हैं, एसी सप्लाई कर रहे हैं 1.5 टन की। Cost of AC is 51,200 with GST. मतलब ये वाले बात भी वही हो गई, एक तो ऊपर होगा टैक्सेबल वैल्यू जितने में प्राइस डील डन हुई है उसके ऊपर टैक्स, उसके बाद आती है टोटल वैल्यू। तो टोटल वैल्यू पहले दे दी तो ऊपर मेरे को एक 100 लेके चालू करना पड़ेगा जैसे लास्ट सम में किया था। ये चीज़ क्लियर हो गया यहाँ से। नेक्स्ट रेट ऑफ सीजीएसटी कितना दिया, 14। सीजीएसटी रेट 14 है, एसजीएसटी भी 14 होगा और जीएसटी क्या उसका डबल, मतलब मैं नीचे से ऊपर जा रहा हूं ना अभी, 14 14 प्लस करोगे तो ऊपर पहुंच जाओगे, that is 28 percentage. Then find the rate of SGST, तो मैंने ऑलरेडी ढूंढ लिया, कितना हो जाएगा यहाँ पे 14% हो जाएगा। रेट ऑफ सीजीएसटी क्या हो जाएगा, 14 into 2 that is 28%। Taxable value क्या हो जाएगा, टैक्सेबल वैल्यू जस्ट अभी हम लोगों ने किया, same as fifth sum solve करेंगे हम लोग। अमाउंट ऑफ जीएसटी, अमाउंट तो वहाँ से मिल जाएगा, कैसे करेंगे हम लोग, उसका अमाउंट ऑफ सीजीएसटी दोनों का ब्रेक, मतलब ये वाला सम आगे से कंटिन्यू हो रहा है तुम्हारा फिफ्थ वाले से, और ये दो सम जो दिया हुआ है फर्स्ट टू पार्ट ये दिया हुआ है तुम्हारा पहले दो फर्स्ट एंड सेकंड सम, और ये फिफ्थ सम का मिक्सचर है। तो फर्स्ट सम सेकंड सम और क्या करना है यहाँ पे फिफ्थ सम का क्या बन जाएगा, ये मिक्सचर बन जाएगा। चलो शुरू करते हैं, इसका एक ही सम बचेगा हमारा एक्सरसाइज के अंदर। चलिए सबसे पहले गिवन लिखेंगे, दैट इज अब कौन सा सम कर रहे हैं हम लोग, सिक्स सम। गिवन क्या दिया हुआ है हमको, Tip Top Electronics supplied an AC of 1.5 ton, the cost of AC supplied. तो क्या दिया हुआ है, कॉस्ट ऑफ, सबसे पहले क्या लिखोगे, cost of AC supplied including GST is rupees fifty one thousand, 51,200। मतलब इसके अंदर क्या है, जीएसटी का अमाउंट क्या है, जुड़ा हुआ है। और क्या दिया हुआ है, rate of CGST is equal to 14%। और क्या ढूँढने बोला है, जरा वो भी लिख लेते हैं। टू फाइंड, सबसे पहले चीज दी हुई हमको ढूँढने को, find out the rate of SGST। एक एक सम सॉल्व करना आराम से। फिर क्या ढूँढने बोला हुआ है, रेट ऑफ जीएसटी। फिर थर्ड चीज ढूँढने बोली है हमको, टैक्सेबल वैल्यू ऑफ एसी। फिर ढूँढने बोला हुआ है नंबर 4 ढूँढने बोला है हमको टोटल अमाउंट ऑफ जीएसटी। और लास्ट में पूछा हुआ है दो चीज और है, that is amount of CGST, sixth amount of. अभी ये एक सम तुम कर लोगे तो पहले के जितने भी sums थे, 5 सम हम लोगों ने किए, सब कवर हो गए।
Amount of S G S T. तो चलो स्टार्ट करते हैं। बहुत दिख रहा है ऐसे बड़ा सम है, कुछ बड़ा सम नहीं है। जैसे हम लोग ने किया था स्टार्टिंग में वैसे हम एक ही कंप्लीट करेंगे, रेट ऑफ एस जी एस टी। तो सबसे पहले हम क्या ढूंढ रहे हैं, सॉल्यूशन। क्या ढूंढेंगे हम, रेट ऑफ एस जी एस टी हम ढूंढ रहे हैं, बराबर है। सॉल्यूशन के अंदर फर्स्ट पार्ट, तो कैसे ढूंढेंगे, वी नो, या तो लिख लो since rate of C G S T is equal to rate of, इसके लिए मैं स्टार्टिंग से ही सब बेस लिखा रहा था ताकि क्या हो जाए, easy हो जाए। Rate of G S C G S T is equal to rate of S G S T, therefore rate of S G S T is equal to कितना हो जाएगा, ये चीज़ हमको ढूंढनी है, that is equal to 14%, बराबर है। तो ये मेरा पहला वाला पार्ट सॉल्व हो गया सम का, क्लियर है। फर्स्ट वाला पार्ट हमारा कंप्लीट हो चुका है। सेकंड देखो क्या पूछा है, रेट ऑफ जीएसटी। तो सेकंड चीज अभी हम लोग क्या ढूंढ रहे हैं, rate of GST, rate of GST ये हम ढूंढ रहे हैं। इसके लिए क्या लिखोगे, therefore rate of GST is nothing but 2 times the rate of GST, या लिख दो 2 times, sorry 2 times the rate of CGST is 2 into 14 percentage, ये कितना मिल जाएगा, 28 परसेंटेज। तो 14% था, कौन सा था 14%, बराबर यहाँ पे सीजीएसटी, उसका डबल कर दोगे क्या मिल जाएगा, रेट ऑफ जीएसटी। थर्ड देखो क्या पूछा हुआ है, टैक्सेबल वैल्यू ऑफ एसी। तो टैक्सेबल वैल्यू लेने के लिए मेरे को क्या लेना पड़ेगा, let the cost of AC be 100, then total value will be rupees 128, क्योंकि 100 रुपए पे 28% क्या लग चुकी है, जीएसटी लग चुकी है। मतलब जब एसी का बात किया था कितने में मिलेगा एसी, 100 रुपए में, 28 रुपए एक्स्ट्रा देने पड़ेंगे, ठीक है। तो टोटल कितना हो गया, 128। अब हमको क्या दिया हुआ है, कॉस्ट ऑफ एसी मेरे को पता नहीं है, बराबर है, कॉस्ट ऑफ एसी पता नहीं है, तो कॉस्ट ऑफ एसी भी एक्स, तब जाके then टोटल वैल्यू कितनी बन रही है, विल बी रुपीज, कितने में बिका था, 51,200, क्योंकि मेरे को पता ही नहीं है ना यहाँ पे क्या होगा। तो अब इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे, that is x is equal to 51,200 multiply by बराबर 51,200 मल्टीप्लाई बाय 100 अपॉन 128। अब 128 के लिए बराबर है तो क्या करोगे, 51,200 डिवाइड बाय 128 करोगे तो आंसर कितना, 51, 128 वन ज़ा 128, फोर ज़ा 512 होगा और ये 100, तो लास्ट में कितना मिलेगा, 400 मल्टीप्लाई बाय 100, टोटल कितना मिल गया, 40,000 रुपीज़ पे क्या लगा हुआ है, ऊपर एक्स्ट्रा टैक्स लगा हुआ है, तब जाके वो क्या बन चुका है, तुम्हारा टोटल वैल्यू बन चुकी है किसकी, एसी की प्राइस बन चुकी है। तो ये 40,000 में बिका हुआ है। तो यही चीज़ हमको पूछा गया था, क्या पूछा गया था, टैक्सेबल वैल्यू। देयरफॉर थर्ड चीज़ आ चुकी है हमारी, taxable value of, taxable value of AC is equal to 40,000। अब आगे क्या ढूँढने बोला था, फोर्थ चीज ढूँढने बोली थी यहाँ पे, टोटल अमाउंट ऑफ जीएसटी। चलो ठीक है, टोटल अमाउंट ढूंढ लेते हैं। देयरफॉर अभी हम कर रहे हैं फोर्थ वाला, that is total amount of GST. तो ये कैसे मिलेगा, that is total, total value of AC minus total value of AC minus क्या कर दोगे, टैक्सेबल वैल्यू जो जस्ट अभी ढूँढने हैं हमने, दैट इज टोटल वैल्यू कितनी थी, 51,200 माइनस 40,000 करोगे तो आंसर मिलेगा इज इक्वल टू रुपीज 11,000, क्योंकि जो एक्स्ट्रा पे किया हुआ है 11,200 रुपये, ये क्या पे किया हुआ है, पूरा का पूरा टैक्स अमाउंट है। कौन सा है पूरा का पूरा, ये जीएसटी है। अब देखो उसके बाद क्या पूछा था ढूँढने को, अमाउंट ऑफ एसजीएसटी और क्या ढूँढने बोलता है, अमाउंट ऑफ सीजीएसटी। तो नंबर 5 लिखता हूं मैं, अमाउंट ऑफ सीजीएसटी बराबर है, ये मेरे को ढूंढना है, that is therefore amount of CGST is is equal to amount of GST into half. तो अमाउंट ऑफ जीएसटी कितना मिला था पूरा, 11,200 मल्टीप्लाई बाय हाफ, तो इसको डिवाइड कर दोगे तो आंसर कितना मिल जाएगा, 2 से मिल जाएगा तुमको 5,600। अब नंबर 6 चीज ढूँढने बोली थी हमको, Amount of S G S T, तो अमाउंट ऑफ एस जी एस टी क्या होगा, amount of S G S T will be, इसको भी इसी तरीके से कर सकते हो, सिंपल लिख सकते हो S G S T is equal to amount of C G S T, that is amount of S G S T is also equal to rupees 5600। उसके बाद लास्ट में क्या करना, फाइनल स्टेटमेंट सबका लिख देना, नंबर 1 क्या था, नंबर 2 क्या था, नंबर 3, नंबर 4, और उसका क्या लिखना, आंसर्स लिख देना। क्या लिखोगे यहाँ पे, आंसर्स लिख के पूरा का पूरा सम क्या होगा इस तरीके से तुम्हारा खत्म हो जाएगा। 2 मिनट के लिए मैं रखता हूँ, सब चीज़ देख लो, कुछ गलती की है कि नहीं है। गिवन ये फुल फ्लेज सम है, इसको ये सम को क्या कर दो, पूरा पूरा Important मार्क करके ऐसे स्टार बना दो वहां पे, ताकि ये सम जब भी, भी कंप्लीट हो जाए तुम्हारा क्या क्या आंसर आ जाएगा। सबसे पहले क्या दिया था क्वेश्चन के, सिर्फ टैक्सेबल वैल्यू दी नहीं गई थी, पूरा का पूरा ओवरऑल परचेस दिया था, मतलब टैक्सेबल वैल्यू प्लस टैक्स करोगे तो ये अमाउंट मिला तीसरा। अब हमको रिवर्स जाना है बराबर, तो रेट अभी हमको दी थी कौन सी, सीजीएसटी की रेट थी, वही रेट इक्वल होती है एसजीएसटी की, डबल कर दोगे तो किसका रेट हो जाएगा, वो जीएसटी का रेट हो जाएगा। ये चीज़ कंप्लीट हो गई। उसके बाद हमको ढूंढना था टैक्सेबल वैल्यू, तो हमने क्या लिया, 100 लिया, उसके बाद टैक्स लगाया और परचेज प्राइस क्रॉस मल्टीप्लाई करके, इसके पहले वाले सम में भी, फिफ्थ सम में भी वही चीज़ दी गई थी, तो ये कंप्लीट कर लिया। उसके बाद क्या ढूंढा हम लोग ने, उन दोनों अमाउंट को माइनस करके अमाउंट ऑफ जीएसटी मिला, अमाउंट ऑफ जीएसटी मिल गया। जैसे रेट ऑफ जीएसटी होता है वैसे ही अमाउंट ऑफ जीएसटी का हाफ हाफ क्या हो जाएगा, एसजीएसटी सीजीएसटी हो जाएगा, वो चीज़ कर ली हम लोग ने। और एक बार सीजीएसटी एसजीएसटी मिल गया, एक बार सीजीएसटी मिल गया तो वही क्या हो गया, एसजीएसटी हो जाता है इक्वल। वही चीज़ हमने क्या की है, नंबर लास्ट में दिखा दी गई है। ये चीज़ ज़रा मैं तुम्हारे लिए और एक बार रख रहा हूँ, ज़रा देख लो इस तरीके से क्या गलती की है क्या नहीं की, कुछ करेक्शन अगर करना हो नोटबुक के अंदर कर लो। बहुत सिंपल तरीके से करना है, ये वाले सब जितने भी sums हैं बहुत सिंपल चल रहा है। और क्या करो पता है, जो समरी मैं बता रहा हूँ उसको बहुत अच्छे से टेबल बना लेना, ड्रॉ कर लेना। क्या होगा जब एक एक्सरसाइज खत्म होगा तब उसका पता चलेगा कि एक्चुअल में किया गया था, और साथ में जब problem सेट इसके साथ लिंक होगा, करेंगे हम नंबर वाइज ही बराबर, जहां जहां पे कॉन्सेप्ट लगेगा वहां पे इंटरचेंज करेंगे। वो जो टेबल है ना, अभी मत पढ़ना उसके हिसाब से, कंफ्यूज हो गए, पहले दो सम यहाँ से किए फिर उठा के अरे problem सेट का भी सर ने नीचे नंबर लिख लिया, आप कर लो। नहीं, अब ये एक्सरसाइज पहले अच्छे से सीख लो, उसको एक बार प्रैक्टिस कर लो, फिर वो खुद से सॉल्व करना, और क्लासिफिकेशन मैंने ऑलरेडी कर दिए, उसके बाद जब पढ़ाई करोगे तब वो चार्ट का यूज करना है। क्लियर है? तो ये इस तरीके से क्या हो गया हमारा और एक सम कंप्लीट हो गया। अब हमको एक लास्ट सम करना है, दैट इज 7 सम। उसके बाद हमारा ये एक एक्सरसाइज क्या होगा, पूरा का पूरा क्या हो जाएगा, कंप्लीट हो जाएगा। चलो स्टार्ट करते हैं अगला सम। अब देखो यहाँ पे सेवन्थ वाला सम जो है डिस्काउंट का, इसका भी मैं थोड़ा सा जिक्र किया था पहले, लेकिन मैं फिर से बताऊंगा, मैंने समझाया नहीं था कुछ भी डिटेल के अंदर, थोड़ा सा ही मैं जिक्र किया था, अगर याद रहेगा तो। चलो पढ़ते हैं। Prasad purchase a washing machine from Maharashtra electronic goods. मतलब जो प्रसाद करके जो बंदा है वो महाराष्ट्र स्टोर्स में जाता है और क्या पूछता है, वॉशिंग मशीन मिलेगी क्या? तो दुकानदार बोलता है मिलेगी। यस, कितने की मिलेगी? बोलेगा इतने की मिलेगी, मतलब ये प्रिंटेड प्राइस है। कितने की मिलेगी? फोर्टी थाउजेंड रुपीज की मिलेगी। तो प्रशांत क्या बोलता है, एक काम करो, थोड़ा सा डिस्काउंट नहीं दे सकते हो क्या? बोले डिस्काउंट तो सर मुश्किल है, लेकिन रुको मैं ट्राई करता हूँ। वो मैनेजर को पूछेगा, बोलेगा डिस्काउंट मिल सकता है कि ये हमारे पुराने कस्टमर है, यहाँ से आते हैं, चीज़ें परचेज करते हैं, तो ये चीज़ चल रही है। तो प्रसाद भाई को क्या मिल जाता है? डिस्काउंट। डिस्काउंट ये पहली बार आया तुम्हारे पास, कितना? पाँच परसेंट डिस्काउंट दिया गया है। मतलब इसके पहले क्या होती थी, प्राइस हो जाती थी टैक्सेबल वैल्यू, तो टैक्सेबल वैल्यू दी है फोर्टी थाउजेंड, पर डिस्काउंट हो गया तो न्यू टैक्सेबल वैल्यू मिल गई। क्या मिल गई हमको? New taxable value discount minus करके। अब उसी पे क्या लगा दो, जीएसटी लगा दो, और अमाउंट ऑफ जीएसटी और एसजीएसटी ढूंढना है तुमको इन द टैक्स इनवॉइस। तो चलो सिंपल स्टार्ट करते हैं। पहले मैं समझा भी देता हूँ कॉन्सेप्ट क्या है यहाँ पे। सबसे पहले क्या दिया हमको, एमआरपी, बराबर है। अगर एमआरपी कोई चीज़ की हंड्रेड एंड टेन रुपीज़ है, बराबर है। आप जाते हो शॉपकीपर के पास, बोलते हो सर जी थोड़ा सा डिस्काउंट तो दो, तो लेस डिस्काउंट, तो डिस्काउंट कितना दिया गया यहाँ पे, टेन रुपीज़, तो कितना हो गया यहाँ पे, हंड्रेड रुपीज़ हो गया। अब इसके ऊपर लगा दो टैक्स, क्या लगाएंगे इसके ऊपर, प्लस टैक्स। टैक्स कितना लगता है, सपोज बारह परसेंट है तो बारह रुपये कितना हो गया, एक सौ बारह। तो ये वाली प्राइस पे क्या होगा, हमको ढूंढना है। तो जो भी एमआरपी है पहले क्या करो, डिस्काउंट करो टेन, तो जाके टैक्सेबल वैल्यू मिल जाएगी। अगर ये डिस्काउंट नहीं हो तो एमआरपी ही क्या बन जाएगी, तुम्हारी टैक्सेबल वैल्यू बन जाएगी। तो इसी को क्या बोलोगे, टैक्सेबल वैल्यू। अब सोचो अगर ऐसा ही उल्टा होता, सपोज हमको आंसर दिया होता टैक्स वाला, ये एक सौ बारह रुपये दिए होते। <laughs> क्लियर है? जो एक्स लेके रिवर्स चालू करना, मैं समझा रहा हूँ, जब सम आएगा तब तो मैं फिर से भी समझाऊंगा। तो यहाँ पे मेरे पास टैक्स का अमाउंट नहीं है, उसके बाद मेरे पास टैक्सेबल वैल्यू नहीं है, बराबर है। उसके बाद मेरे पास डिस्काउंट का मेरे को क्वेश्चन में दिया होगा कितना डिस्काउंट लग रहा है, और मेरे को क्या ढूंढना होगा, एमआरपी। तो अब इस केस में मैं क्या करूंगा, एमआरपी लूंगा हंड्रेड, खुद से मान के चलूंगा सौ रुपया एमआरपी है, दो रुपया उसके ऊपर डिस्काउंट है, तो कितना हो गया, नाइन्टी एट रुपीज़ हो गया। उसके ऊपर क्या लगाऊंगा मैं, टैक्स लगाऊंगा, बराबर है। कितना टैक्स लगाता हूँ मैं यहाँ पे, फोर्टीन रुपीज़ टैक्स लगाता हूँ, तो कितना होगा, एक सौ बारह। और कोई प्रोडक्ट बिक रहा होगा सेवन फाइव फाइव जीरो, तो ये क्रॉस मल्टीप्लाई करके क्या कर सकते हो, आंसर ढूंढ सकते हो, जैसे हम लोगों ने फिफ्थ सम में किया था और सिक्स सम में इसके पहले किया था। तो ये फिलहाल साइड में रखोगे तो भी चलेगा, कोई दिक्कत नहीं, पर ये कॉन्सेप्ट जरा समझ लेना। टैक्सेबल वैल्यू के पहले एमआरपी पहले, लेस डिस्काउंट, फिर टैक्सेबल वैल्यू। इसके पहले जो सम चल रहा था डायरेक्टली टैक्सेबल वैल्यू पे चल रहा था, पहले दो चीज क्या थी यहाँ पे, गायब थी। पहले इसके पहले जो भी सम से डायरेक्टली टैक्सेबल वैल्यू दिया हुआ है हंड्रेड, उसके ऊपर क्या लगा दो, प्लस टैक्स कर दो, तो क्या मिल जाएगा, अमाउंट मिल जाएगा। पर ये अभी ऐसा नहीं है, टैक्सेबल वैल्यू के पहले क्या है, एमआरपी, एमआरपी में से क्या करोगे, डिस्काउंट हटाओगे, तब जाके क्या मिल जाएगा, टैक्सेबल वैल्यू मिल जाएगा। इस तरीके से हमको क्या करना है, अगला सम कंप्लीट करना है, और लास्ट सम जैसे हमारा कंप्लीट होगा, एक और एक्सरसाइज हमारी फर्स्ट एक्सरसाइज कंप्लीट हो जाएगी इसके अंदर। तो क्वेश्चन हम लोगों ने पढ़ा हुआ था, तो क्या लिखते हैं, गिवन लिखते हैं।
परचेज वैल्यू भी लिख सकते हो, पर यहाँ पे वर्ड यूज किया हुआ प्रिंटेड प्राइस, तो लिखता हूँ मैं printed price of washing machine is equal to rupees 40,000। फिर क्या दिया हुआ है, डिस्काउंट दिया हुआ है कितना, इज इक्वल टू 5%। ये डिस्काउंट परसेंटेज में हो सकता है तो अमाउंट में हो सकता है। अगर परसेंटेज में तो अमाउंट निकालना पड़ेगा, अगर अमाउंट में तो परसेंटेज का जरूरत नहीं है। और क्या दिया हुआ है, rate of GST is equal to 28%। और क्या ढूँढने बोला, सॉरी ढूँढने बोला मतलब क्या आ जाएगा, टू फाइंड। ये चीज़ हमको ढूंढनी है। क्या ढूँढने बोला है यहाँ पे, फाइंड द परचेज, मतलब कस्टमर ने क्या प्राइस पे किया, that is customer price, that is purchase price of the washing machine. और क्या ढूँढने वाला, also find the amount of, amount of SGST and amount of CGST। ये दोनों चीज़ क्या करनी है हमको ढूँढने बोली गई है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले सबसे पहले क्या दिया हुआ है हमको, that is printed price of washing machine is equal to rupees 40,000। अब मैं क्या ढूंढता हूँ, अमाउंट ऑफ डिस्काउंट, क्योंकि मेरे को रेट ऑफ डिस्काउंट दिया है। क्या दिया मेरे को, rate of discount. So amount of discount is equal to printed price multiply by rate of discount. Printed price कितना है यहाँ पे हमारे पास, 40,000 multiply by rate of discount कितना दिया था, 5%। तो 5% निकालो, इसका कितना हो जाएगा, into five upon hundred, that is 2000। तो 2000 क्या मिल गया यहाँ पे, अमाउंट ऑफ डिस्काउंट। तो अब हम ढूंढते हैं, therefore taxable value is equal to printed price minus discount, that is rupees Forty thousand minus two thousand, दो हज़ार क्या है डिस्काउंट, तो टोटल प्राइस कितनी हो गई यहाँ पे थर्टी एट थाउजेंड। तो अब टैक्सेबल वैल्यू आ चुका है, जैसे मैंने पहले बताया था, क्या बताया था, एमआरपी बराबर है, उसके बाद लेस डिस्काउंट, फिर क्या मिल गया हमको टैक्सेबल वैल्यू, प्लस क्या करोगे टैक्स, तो क्या मिल जाएगा amount paid by customer. Clear है? तो ये वाला सीक्वेंस जरा याद रखो। तो हमने एमआरपी पहले ले ली, फिर क्या किया डिस्काउंट माइनस कर दिया कितना टू थाउजेंड, अब हमको क्या मिल गया टैक्सेबल वैल्यू मिल गया, कितना मिला है थर्टी एट थाउजेंड। अब इसके ऊपर क्या ढूंढते हैं, टैक्स ढूंढते हैं। Therefore amount of GST is equal to, पहले भी लिखा ना, अब देखो फॉर्मूलाज की भी कुछ जरूरत नहीं पड़ी, हमारा एक्सरसाइज भी खत्म होने आ गया। That is taxable, taxable value multiply by rate of GST. Taxable value कितना है यहाँ पे हमारे पास thirty eight thousand multiply by rate of GST कितना था ट्वेंटी एट परसेंटेज, तो कितना मिलेगा thirty eight thousand multiply by twenty eight upon hundred. तो ये क्या हो जाएगा टू जीरो टू जीरो कैंसिल हो जाएंगे, क्या बचेगा that is thirty eight three eighty multiply by twenty eight. ये सॉल्व करना तो कितना आंसर मिल रहा है अभी टेन थाउजेंड सिक्स फोर्टी। ये टोटल अमाउंट है किसका, जीएसटी का। अब मेरे को क्या पूछा था, अमाउंट ऑफ एसजीएसटी पूछा था, अमाउंट ऑफ सीजीएसटी पूछा था, तो वो भी ढूंढ लेते हैं। Therefore amount of CGST is nothing but half of, ये हम लोगों ने पहले भी किया है, दैट इज हाफ ऑफ क्या, अमाउंट ऑफ जीएसटी। तो कितना मिलेगा, that is equal to half into ten thousand six forty. तो इसको डिवाइड कर दोगे कितना मिलेगा, दैट इज फाइव थ्री टू जीरो। ये क्या हो गई तुम्हारी टोटल प्राइस हो गई। अब इसको अगर ढूंढना है मेरे को, मेरे को पता है amount of SGST is equal to amount of CGST, तो एक बार सीजीएसटी ऊपर मिल चुका है तो मैं बोल सकता हूँ therefore amount of SGST is equal to five three two zero. Actually मेरे को पूछा क्या था क्वेश्चन में, find out the total amount. क्या पूछा था यहाँ पे, सिंस लिखना, find out the total amount paid by customer. तो लिखता हूं मैं total amount paid by customer is equal to टैक्सेबल वैल्यू मतलब जो प्राइस में वो डील करता है, plus amount of GST, that is 38,000 rupees में डील हुई थी, थ्री फोर्टी थाउजेंड का चीज़ था एसी, डिस्काउंट मांगा गया, 38,000 में मिल रहा है, प्लस करोगे इलेवन थाउजेंड, अ, टेन थाउजेंड सिक्स फोर्टी, कितना होगा ten thousand six forty, just tax हमको मिला हुआ है यहाँ पे, ये रहा टेन थाउजेंड सिक्स फोर्टी, यहाँ से हम लोग ले लेंगे वैल्यू, टोटल हो जाएगा 38,000 प्लस 10,600, तो आंसर मिलेगा टोटल रुपीज़ 48,640। तो लास्ट में लिखना therefore purchase price of washing machine is equal to rupees 48,640। इस तरीके से ख़त्म करना। और क्या पूछा था, अमाउंट ऑफ एसजीएसटी, और पूछा था अमाउंट ऑफ, कभी भी आंसर के अंदर जो पूछा था वो दोनों के आंसर लिखा करो। That is GST is equal to कितना था, 5,320 is equal to rupees 5,320। तो इस तरीके से क्या होगा, आंसर तुम्हारा खत्म होगा। 2 मिनट में छोटा करके थोड़ा सा रख देता हूँ ताकि चेक कर लो, क्लियर है। ये दिखने में लगते वर्ड प्रॉब्लम्स इतने बड़े हैं पर बिल्कुल भी बड़े नहीं है, क्लियर है। क्या करना है अब इसके अंदर, ये एक्सरसाइज के अंदर अगर आपको समझना है कौन से कौन से सम करने चाहिए तो उसका भी मैं लिस्ट दे देता हूँ एक बार जरा हो, पर ऐसा नहीं कि वही सम करने हैं, पहले तुमको थियरी पढ़ना है क्या है क्या नहीं है, Textbook में भी अच्छा खासा लिखा हुआ है, उसको जरा एक बार रीड कर सकते हो। उसके बाद क्या कर लेना, आगे काम तुम लोग क्या कर सकते हो, कंप्लीट कर सकते हो। तो ये फाइनल आंसर ये रहा। अब देखो आगे इसको करोगे कैसे, ठीक है। अब देखो यहाँ पे इसके अंदर अगर मैं करना चाहूँ रेट फर्स्ट और सेकंड सम ये एक देखने की जरूरत नहीं, क्यों, क्योंकि हर सम के अंदर ये चीज़ कवर हो चुकी है। इसके अंदर मैं एक थर्ड सम देखूंगा, थर्ड सम देखूंगा, इधर मैं सिक्स देखूंगा और सेवन देखूंगा, तो मेरा फिफ्थ वाला ऑटोमेटिकली हो जाएगा, क्योंकि फिफ्थ वाले सिक्स्थ वाले में था ना जो एक्स लेके करना है। तो ये वाले सम क्या करूंगा मैं, एक्सरसाइज ऊपर जहाँ पे तुम्हारा प्रैक्टिस एक्सरसाइज है वहाँ पे क्या लिख दूंगा मैं, 3 6 7, मतलब यहाँ पे मैं लिख देता हूँ पेंसिल से, मेरे को कौन से कौन से सम हमेशा करना है। थर्ड सम करना है, बरा-, थर्ड सम करूंगा मैं, सिक्स सम करूंगा मैं और सेवन सम करूंगा मैं, ताकि मैं ये एक्सरसाइज मेरा पूरा का पूरा कंप्लीट हो जाए। उसके बाद जब problem सेट हम करेंगे, क्या करेंगे, जब भी हम problem सेट करेंगे तो उसके नीचे देखो मैंने क्लासीफाई करा दिया कौन से सम कहाँ पे आएंगे। तो इसमें से तुमको कोई लगता है कि एग्जाम के अंदर हमको कौन से सम मार्क कर लेना है, तो इतने सम तुम कर लोगे ना, तुम्हारा 20% काम खत्म। नहीं तो देखते रहोगे अरे ये भी करना है वो भी करना है, लाइन में जाते रहोगे, बहुत दिक्कत हो जाएगी। इस तरीके से प्रैक्टिस करो। मिलते हैं अगले सम में, अगला सम और अगला एक्सरसाइज के साथ, बराबर है। चलिए, ओके, थैंक यू।